तो हेलो फ्रेंड्स, आ गया मैं एक और नई वीडियो के साथ। तो जब मैंने अपना आईडी ओपन किया ना छः सात दिन बाद, तो एक चीज़ देख के मैं शौक रह गया भाई, थोड़ा सा हैरान हो गया कि ऐसा कैसा हो सकता है भाई। यहाँ पे देखो 94 स्टार हो गया है मेरा सीएस में, लेकिन भाई जब मैंने मेरे ख्याल से दस पंद्रह नहीं पाँच दस स्टार था मेरे ख्याल से सीएस रैंक में मेरा, जो कि मैं हीरोइक लगा के छोड़ दिया था। लेकिन छः सात दिन बाद गेम खोल के देखा तो नाइन्टी स्टार हो गया यार। अब मैंने छः सात दिन तक गेम को ओपन तक नहीं किया था। उस बीच मेरे दोस्त ने, लेजर ने, जो मेरा आईडी खेलता है, वो सीएस पुश कर दिया और 94 स्टार लगा दिया। ये चीज तो ठीक है, लेकिन जब मैंने ये देखा ना तो ये सीएस वाले सेक्शन में आके देखा, जो कि मैं कभी भी यहाँ पे आता नहीं हूँ, लेकिन आ गया। लेकिन यहाँ पे जब देखा ना कि दो स्टार पे ग्रैंड मास्टर है, तो इस चीज को देख के मैं काफी ज्यादा शौक रह गया कि दो स्टार यार दो मंथ में बस इतना ही लोग सीएस में पुश किए हैं भाई। मतलब देखा जाए तो सीएस में ग्रैंड मास्टर लगाना बहुत ही ज्यादा ईजी है यार। अब मैं ईजी इसलिए इसको बोल रहा हूं क्योंकि मैं हूं एक बीआर प्लेयर। बीआर में काफी ज्यादा मेहनत करने के बाद ग्रैंड मास्टर लगता है भाई, मतलब बहुत ज्यादा गेम खेलना पड़ता है उसके बाद ग्रैंड मास्टर लगता है, और मेंटेन रखने के लिए भी बहुत ज्यादा गेम खेलना पड़ता है। लेकिन सीएस में उसके मुकाबले काफी ज्यादा ईजी मेरे को लग रहा है, क्योंकि इसमें उतना ज्यादा आप देखा जाए तो गेम खेलना नहीं पड़ेगा। अगर हम कैलकुलेशन करें ना, मान के चलो आप दिन में एक दिन में दस स्टार भी पुश करते हो तो एक मंथ में तीन सौ स्टार होते हैं भाई। मतलब देखो यहाँ दो मंथ में ढाई सौ स्टार ही लोग पुश कर पाए हैं और आप एक मंथ में तीन सौ स्टार पुश कर दोगे अगर डेली का आप दस स्टार भी प्लस करते हो तो। अब इस टाइम पे देखो मैं अपना सीएस का आपको रैंक हिस्ट्री दिखा रहा हूँ। जब से सीएस रैंक आया मैं बस हीरोइक लगा के छोड़ दिया करता था। उसके बाद यहाँ से देखोगे तो मैं मास्टर लगाना स्टार्ट किया, मास्टर लगाने के बाद छोड़ देता था। लेकिन आज तक मैं सीएस रैंक में एक बार भी ग्रैंड मास्टर नहीं गया हूँ भाई, क्योंकि मैं कभी सीएस रैंक में पुश ही नहीं किया हूँ यार। लेकिन ये चीज देख के मेरे को थोड़ा सा इंटरेस्ट आया सीएस रैंक में कि इसमें उतना ज़्यादा खेलना नहीं पड़ेगा, वैसे भी मेरे को उतना ज़्यादा टाइम नहीं नहीं मिल पा रहा है, और बीआर रैंक को तो वैसे भी मैं छोड़ दिया हूँ इस सीजन रैंक पुश करना। तो मैंने सोचा कि क्यों ना यहाँ पे दो घंटा, एटलीस्ट दो घंटा मैं प्लस रैंक पुश करूँगा सीएस रैंक में। मेरा डेली का टारगेट रहेगा आठ से दस स्टार प्लस करना, और देखते हैं भाई लास्ट में मैं ग्रैंड मास्टर अचीव कर पाता हूँ कि नहीं सीएस रैंक में। ये देखने में काफ़ी ज़्यादा मेरे को खुद को इंटरेस्ट आ रहा है इसमें कि एक बीआर का प्लेयर जो ज़िंदगी में कभी सीएस रैंक पुश नहीं किया है, क्या वो अचानक से रैंक पुश करके सीएस में ग्रैंड मास्टर लगा सकता है कि नहीं। काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो आज ये बीआर रैंक एक लास्ट वीडियो मान के चलो, इसके बाद मैं आपको सीएस रैंक का वीडियो दिखाने वाला हूँ। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो। एक चीज़ तो मैं आपसे पूछना ही भूल गया यार कि आप लोग क्या चाहते हो कि मैं सीएस रैंक पुश करूँ या नहीं, एक बार ज़रूर से मेरे को कमेंट करके बता देना। एक मंथ ही मैं सीएस रैंक को पुश करूँगा, इस मंथ ही, मतलब दिसंबर मंथ में थोड़ा बहुत ही खेलूँगा, उतना ज़्यादा तो मेरे को वैसे भी टाइम नहीं मिल रहा है अभी के टाइम पर। और एक जनवरी से बीआर का न्यू सीजन आने वाला है, तो उसके बाद मैं बीआर रैंक पे शिफ्ट हो जाऊँगा। मतलब कि देखा जाए तो मेरे पास बस एक मंथ है ग्रैंड मास्टर अचीव करने के लिए सीएस रैंक में। भाई ये बीआर नहीं है कि मैं दो दिन में ही रैंक पुश करके सीएस में भी ग्रैंड मास्टर लगा लूँ, क्योंकि सीएस मेरे लिए बना ही नहीं है यार, मेरे को कुछ खास पसंद नहीं है। और सीएस मेरे को सबसे बड़ी बात कि खेलना ही अच्छा नहीं लगता सीएस रैंक, इसलिए मैं खेलता नहीं हूँ सीएस कभी भी। तो देखते हैं यार, थोड़ा बहुत ही प्लस करूंगा, दिन का मेरा जो टारगेट है वो चीज़ मैंने आपको बता दिया। और हाँ एक बात और, अगर आप लोग भी सीएस रैंक में ग्रैंड मास्टर जाना चाहते हो तो मेरे साथ आप लोग भी डेली का टारगेट लगा के चलो, आठ से दस स्टार आपको भी प्लस करना है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो हम लोग इजीली ग्रैंड मास्टर अचीव कर सकते हैं। तो अगर आपको भी जाना है तो मेरे साथ साथ पुश करो, मेरे साथ गेम खेल के तो भले ही नहीं करोगे, लेकिन हाँ मेरे जैसे आप लोग भी एक डेली का टारगेट रखो, आठ से दस स्टार मेरे को प्लस करना है कैसे भी करके, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी इजीली दो से ढाई घंटे में हो जाएगा यार, दो घंटे में हो जाना चाहिए दस स्टार प्लस। बाकी हाँ दो तीन घंटे में हो जाएगा मेरे ख्याल से, तो उतना तो मैं दे ही सकता हूँ टाइम। और एक बात और भाई, ये मैं एक मंथ का आपको कैलकुलेशन बता रहा हूँ ना, वही अगर आप दो मंथ साठ दिन मान के चलोगे तो भाई पाँच स्टार आपको पुश करना पड़ेगा साठ दिन में। मतलब साठ दिन अगर आप डेली गेम खेलते हो, पाँच स्टार करके डेली का पुश करोगे तो इजीली आपका तीन सौ स्टार हो जाएगा भाई, सोच सकते हो। और इधर ढाई सौ स्टार में ग्रैंड मास्टर लग रहा है। तो अगर आपको सी एस में ही ग्रैंड मास्टर लगाना है तो पाँच स्टार तो डेली के इजीली आप लोग कोई भी पुश कर लोगे भाई। तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि मैं एक मंथ का ही कैलकुलेशन बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास जस्ट एक मंथ है, क्योंकि उसके बाद एक मंथ बाद एक तारीख से न्यू रैंक सीजन आ जाएगा बीआर का, तो उसमें मेरे को फिर बीआर रैंक में पुश करना है। तो ये तो रहा सीएस रैंक में आप किस तरह से ग्रैंड मास्टर जा सकते हो, उसका मैं टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बता दिया, जबकि मैं सीएस रैंक का प्लेयर भी नहीं हूँ, फिर भी हाँ कैलकुलेशन करके आप कुछ भी बता सकते हो और देख सकते हो। तो इसी तरीके से मैंने आपको बता दिया, बाकी आपकी मर्जी है कि आपको सीएस रैंक में पुश करना है या नहीं। बाकी हाँ मैं तो करने वाला हूँ। तो फिलहाल अभी दो किल मेरे हो चुके हैं, अभी गेम पे फोकस करते हैं, क्योंकि ये लास्ट बी आर रैंक का मेरा गेम प्ले है भाई, लास्ट इसीलिए मैं बोला क्योंकि last video B R rank का मेरा फिलहाल के लिए, हाँ एक मंथ के लिए मान के चलो, बीच बीच में कभी कभी डालूंगा, ऐसा नहीं है। तो अभी मेरे दो किल हो चुके हैं। अब ये गेम प्ले जब मैं रीजन पे था तब का था, मतलब कि मैं रैंक पुश करने में मतलब सीरियस था, ऐसा मान सकते हो। उस टाइम पे मैं रैंक पुश नहीं छोड़ा था जब मैं ये गेम खेल रहा था उस टाइम की बात कर रहा हूँ। तो फिलहाल अभी मेरे दो किल हो चुके हैं और मैं बिल्कुल भी रिस्क लेके नहीं खेल रहा था इस वाले गेम में। और थोड़ा बहुत आपको मैं बताते भी जाऊंगा कि किस तरह से आपको खेलना चाहिए। तो अगर आपने नोटिस किया होगा तो अभी अभी एक बंदे से मैं फाइट को इग्नोर करके आया हूँ, क्योंकि मेरे पास अच्छा खासा वेस्ट और हेलमेट नहीं है, दो दो लेवल का है, इसलिए मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे चाबी था। और अच्छा हुआ एक बंदे को मारने के बाद उसी टाइम पे मेरे पास इंजेक्शन आ गया था भाई, पता नहीं उस बंदे के पास अचानक से कहाँ से एकदम वहीं पे उतरा था भाई बंदा, और उसको इंजेक्शन भी मिल गया था, पता नहीं कहाँ से वो डिब्बा वगैरह खोल के उसने लिया होगा मेरे ख्याल से। तो ये मेरा काम आ गया है एक बार जो है वो। तो फिलहाल अभी मैं यहाँ से लूट वगैरह तो थोड़ा बहुत कर ही लिया, मेरे को एम फोर वन चाहिए था जो कि यहाँ पे मिल गया मेरे को दो चिप का। वैसे भी मेरे पास आठ सौ टोकन है तो उसको मैं चिप खरीद के आराम से अपग्रेड कर सकता हूँ। ओके तो अभी देखोगे तो मैंने अपना लूट तो कंप्लीट कर लिया, एम फोर वन में तीन चिप भी लगा लिया। अब सामने की तरफ अभी अभी फाइट चल रहा था, एक बंदा मेरे को दिखा, चलो इसको मारने का हम लोग ट्राई करते हैं। ओके तो फाइनली इस वाले बंदे को तो मैंने जैसे तैसे करके फिनिश किया भाई, मरते मरते बचा यार इस बंदे के हाथों, मतलब थर्टी सिक्स एच पी था मेरे ख्याल से जब वो बंदा मेरे को छोड़ा था उतने एच पी में। लेकिन हाँ मेरे पास ट्रोगन था भाई जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक चलती है अभी के टाइम पे, और इस टाइम पे मेरे तीन किल भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो चलो अभी जोन के लिए निकलते हैं क्योंकि मैं जोन के बाहर हूँ। ओके तो मैं फाइनली जोन में तो आ चुका था लगभग लगभग, इधर आके मैं वेट कर रहा था और बंदे के आने का। फिलहाल यहाँ पे मेरे को एक बंदा दिखा, दिखा तो नहीं यार, जस्ट मैंने ऐसे ही आ, क्या बोलते हैं स्कोप करता गया, वहाँ पे रेड डॉट आया तो वहाँ पे मैंने फायर कर दिया। अब यहाँ पे एक बंदे को मैंने फिनिश कर दिया। I think इस बंदे के पास मीसा कैरेक्टर नहीं था जहाँ तक मेरे को लग रहा है, फिर भी भाई बंदा बिना लाइसेंस के कैसे गाड़ी चला रहा है भाई यहाँ पे। चलो ठीक है, अपने को भी अभी जोन में जाना है, और क्योंकि जोन भी आ रहा है उधर के साइड पे बंदे भी क्लियर कर दिया मैंने, पीछे के साइड पे कोई बंदा नहीं आ रहा है। अब इस टाइम पे मेरे पास दो सौ कॉइन था, तो ये उम्मीद में मैं नीचे उतरा कि यहाँ से मेरे को इंजेक्शन मिल जाए करके, लेकिन इंजेक्शन तो दो सौ टोकन से मेरे को नहीं मिला। तो फिर से मैंने गाड़ी पकड़ा, देन जोन कवर करना स्टार्ट कर दिया। और इधर ही अभी जोन के सेंटर में तो नहीं जाऊँगा मैं फ़िलहाल, अभी थोड़ा सा इधर के साइड पे ही रुकूंगा। ये घर में जोन है क्या? आ, घर के अंदर तो जोन नहीं है भाई मेरे ख्याल से। हाँ घर के अंदर जोन नहीं है, एक बार चेक करता हूँ, ऐसा नहीं है यार मेरे ख्याल से। तो इधर ही हम लोग वेट करते हैं अभी फ़िलहाल। और अभी भी छः बंदे अलाइव है यार, तो मेरे को थोड़ा सा भी वेट करना है और बंदे मरने का। और हमेशा मैं लास्ट में आके ऐसा ही खेलता हूँ, जब भी मेरा किल हो जा रहा है तो इसलिए मैं स्टार्टिंग में किल निकाल लेता हूँ, क्योंकि लास्ट में आके थोड़ा सा टेंशन नहीं रहता कि हाँ चलो किल हो गए अपने को, मतलब किल मेरा हो चुका है, अभी मैं बुइया के लिए खेलूंगा, ये थोड़ा सा माइंडसेट बन जाता है। और फिर लास्ट में आके काफ़ी इजीली बुइया भी मिल जाता है यार। लास्ट में आके अगर आपने होल्ड करना सीख लिया ना, थोड़ा सा मतलब वेट कर लिया और बंदे मरने का, तब आपका ईजिली बुइया हो जाएगा। लेकिन वही अगर आपका किल नहीं रहेगा तो फिर किल का प्रेशर भी रहता है, क्योंकि अगर किल नहीं करोगे तो फिर प्लस भी नहीं मिलेगा। तो कई बंदे यहीं पर आके गलती करते हैं कि लास्ट में आके किल के चक्कर में जाते हैं, क्योंकि किल नहीं रहता तो ज़रूरी बात है भाई कि जाहिर सी बात है अगर आपको प्लस चाहिए अच्छे से तो किल करना भी चाहिए। तो वो थोड़ा सा बंदे लोग गलती कर लेते हैं, और कभी-कभी ये गलती मेरे से भी हो जाता है, क्योंकि स्टार्टिंग में अगर किल नहीं निकला है तो ये दिक्कत हो जाता है, इसलिए मैं स्टार्टिंग में ही किल निकाल लेता हूँ।
आई थिंक अभी मेरे ख्याल से राइट साइड में बंदे हैं, लेफ्ट साइड में तो फाइट हो रहा है, लेकिन राइट साइड पे भी बंदे हैं मेरे ख्याल से, क्योंकि उस तरफ देखोगे तो एक वाल दिख रहा है मेरे को। अब इस टाइम पे मैं आपको बोल रहा हूँ कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लास्ट में वेट करो, लेकिन बंदे दिखे तो लॉन्ग रेंज से मारो, ना कि शॉर्ट रेंज में घुस घुस के मारो बंदों को। यहाँ पे देखोगे तो मेरे को अगर मौका मिल रहा है तो मैं बंदों को फायर दे रहा हूँ, मतलब काफ़ी इजीली मैं बंदे को फिनिश भी कर दे रहा हूँ, लेकिन लॉन्ग रेंज से मैं फाइट ले रहा हूँ, क्योंकि लॉन्ग रेंज में भाई मेरे को मारना थोड़ा सा मुश्किल है। अब अगर सामने वाला बंदा अचानक से हेड मार देगा या फिर वन टेप मार देगा तब तो फिर बात ही छोड़ो भाई, लेकिन अगर ऐसे नॉर्मली फायर करके मारना चाहे ना तो भाई बहुत मुश्किल है मेरे को मारना, क्योंकि अगर ऐसे फायर करते फायर फायर टू अगर हम लोग वर्सेस करें ना लॉन्ग रेंज में, चलो बिना वाल लगाए तुम फायर करो मैं फायर करता हूँ, तो ये मैं मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि मैं ही जीतूंगा ऐसा, क्योंकि भाई लॉन्ग रेंज का मेरा स्प्रे कुछ अलग लेवल जाता है, प्लस मैं मारो लगा के भी खेलता हूँ, तो अगर ऐसे ही देखा जाए तो मैं ही जीतूंगा, तो इसलिए मैं फायर करता हूँ लॉन्ग रेंज में। और इसीलिए अगर आपने नोटिस किया होगा तो मैं ज़्यादातर फाइट को लॉन्ग रेंज में ही लेता हूँ, क्योंकि मेरा लॉन्ग रेंज शॉर्ट रेंज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और ये सब चीज़ मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको भी पता चल सके ना कि आपका गेम प्ले किस तरह से, अगर आप शॉर्ट रेंज में बहुत अच्छा खेलते हो लॉन्ग रेंज के मुकाबले तो फिर शॉर्ट रेंज में फाइट लेना चाहिए। लेकिन शॉर्ट रेंज में थोड़ा सा दिक्कत है कि थर्ड पार्टी का बहुत ज़्यादा चांस रहता है कि आपका थर्ड पार्टी हो जाए। शॉर्ट रेंज में थोड़ा सा ये दिक्कत आता है, लेकिन लॉन्ग रेंज फाइट एक सेफ फाइट होता है। अब सेफ बोल रहा हूँ तो हंड्रेड परसेंट सेफ तो कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ शॉर्ट रेंज के मुकाबले थोड़ा सा सेफ होता है। तो इस हिसाब से आपको अपने हिसाब से फाइट लेना चाहिए। अगर आप भी लॉन्ग रेंज में अच्छा खेलते हो शॉर्ट रेंज के मुकाबले तो फिर लॉन्ग रेंज में ही फाइट लो, तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रख के खेलना। अब यहाँ पे ये बंदा भाई लिटरली भाई ये क्या बोलते हो, तीन नेट फेंकने वाला क्या करेक्टर है यार, अल्वारो है क्या या फिर उल्फरा है? अल्वारो है मेरे ख्याल से भाई। ये बी आर रैंक में ये करेक्टर लगा के खेल रहा है भाई। सी एस में लोग ये करेक्टर लगा के खेलते हैं, लेकिन ये बंदा लिटरली भाई बी आर रैंक में अल्वारो लगा के खेल रहा है यार। और अगर आपको मैं एक और सच बात बताऊँ ना, जब उसका तीन नेट देखा ना मैंने, मेरी फटी पड़ी थी भाई, बंदा अल्वारो लगा के खेल रहा है, अगर एक परफेक्ट नेट किया बंदा तो मैं डायरेक्ट फिनिश हो जाऊंगा भाई ऐसा करके। तो यहाँ पे मैंने भी फिर नेट करना स्टार्ट कर दिया। शायद तक इस बंदे का नेट जो है वो ख़त्म हो चुका है, लेकिन मेरे पास अभी भी तीन नेट है। तो अभी देखते हैं कि ये बंदा एक तो नेडर है मेरे ख्याल से, पक्का नेडर है भाई, पक्का नेडर है यार, क्योंकि ये अलवारो लगा के खेल रहा है। लेकिन मैंने दो नेट किया, दो तो परफेक्ट गया, बंदा तीसरे नेट में भी मर गया भाई, शायद वो दूसरे नेट से उसका सोनिया एक्टिव हो गया था, जो भी है। लेकिन काफ़ी इजीली इस वाले बंदे को मैंने नेट से ही फिनिश कर दिया भाई, जबकि नेट करने वो बंदा आया था। तो इस वाले गेम में मेरे को काफ़ी इजीली सात किल के साथ बुइया मिल चुका था। अब ये गेम देखो मैं कब का आपको दिखा रहा हूँ, एक मिनट गेम को बैक होने दो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो बैनर के साइड पे देखो मेरा रैंक कितना लिखा आ रहा है, सेवेंटी वन का मेरा करंट रैंकिंग दिख रहा है। जब मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड किया था उस टाइम पे मैं रीजन पे चल रहा था। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।